ओ वुमनिया, ओ ओ वुमनिया, ओ वुमनिया, आ आ वुमनिया, ओ वुमनिया, आ आ वुमनिया, ओ आ आ आ आ ओ ओ ओ ओ।
प्रणाम, स्वागत बाटे रउआ सबके हमार खास प्रोग्राम ओ वुमनिया में। ए प्रोग्राम में हम रउआ सबके बताइले इंडस्ट्री या स्टार लोग से जुड़ल हर और ताज़ा तरीन खबर के जो जनला के बाद रउआ सबके होखेला बहुत खुशी। आ प्रोग्राम के अंत में हम बताइले कि वो दर्शक लोग के मैसेज, पहला मैसेज निरहुआ अ, पहला मैसेज ना पहला खबर निरहुआ से जुड़ल बाटे। निरहुआ के एगो फिल्म हाल ही में हैदराबाद में शूट हो रहल बा जे फिल्म के नाम बाटे जय वीरू। ए फिल्म में अ, खबर के अनुसार तो इहे पता लागल बा कि निरहुआ के अ, साथे हमेशा के लेखा आम्रपाली नजर अइहन, लेकिन हाल ही में हैदराबाद से निरहुआ के एगो तस्वीर वायरल भइल जेमे ऊ केहू और लड़की का साथे नजर आइल बड़न। उ तस्वीर के देख के हल्फा मच गइल बा इंडस्ट्री में कि भाई नया हीरोइन मिल गइल बड़ी, नया हीरोइन मिल गइल बड़ी, आम्रपाली के आ, छोड़ देले निरहुआ, ई हो गइल ऊ हो गइल। लेकिन का सच में निरहुआ के मिल गइल बड़ी एगो नया हीरोइन? ऐसे जुड़ल ताजा जानकारी या खास खबर हम रउआ सब खातिर ले आइल बनी, देखी।
भोजपुरी के जुबली स्टार निरहुआ हाल ही में एकता कपूर की वेब सीरीज के मकसद से हैदराबाद पहुंचे हुए थे, जहां उन्होंने अपनी एक और फिल्म की शूटिंग शुरू कर दी है जिसका नाम है जय वीरू। नाम सुनकर आप लोगों को यही लग रहा होगा कि ये फिल्म बॉलीवुड की फिल्म है, है ना? लेकिन इस बार जय वीरू भोजपुरी में बनने जा रही है। जी हाँ, इस फिल्म के निर्देशक सुब्बा राव हैं, जो इस फिल्म से पहले सात फिल्में निरहुआ के साथ बना चुके हैं, जिनमें कैसे कहीं तोहरा से प्यार हो गइल, जिगर वाला, निरहुआ चलल ससुराल टू और निरहुआ सटल रहे में काम किया है। जानकारी के लिए बता दें कि इससे निरहुआ और सुब्बा राव एक अच्छे कलाकार निर्माता से ज़्यादा एक अच्छे दोस्त भी हैं। दोनों की ये दोस्ती पिछले 11 सालों से बरकरार है और अभी तक सुब्बा राव के साथ निरहुआ ने जितनी भी फिल्मों में काम किया है वो सुपरहिट साबित हुई हैं। तो देखना बड़ा ही दिलचस्प होने वाला है कि ये फिल्म कितनी हिट होगी। साथ ही जानकारी के लिए बता दें कि इस फिल्म में मुख्य भूमिका में निरहुआ के साथ आम्रपाली ही नजर आने वाली हैं।
आज से तेरह दिन बाद एगो फिल्म रिलीज होके जा रहल बिया जे बहुत बड़ पैमाना पर बनल बिया, जेकर नाम बाटे बॉर्डर। इ निरहुआ के प्रोडक्शन हाउस से फिल्म बनल बा जेमे इंडस्ट्री के कई सारा कलाकार तकनीशियन लोग एके साथ वो सबके देखे के मिली लोग। आ ए फिल्म के अ, जितना बड़ बजट के साथ बनावल गइल बा ओही बड़ बजट के साथ फिल्म के प्रमोशन होता। काहे कि बहुत बार देखले होखम रउआ सब कि भोजपुरी में फिल्म तो बना देवल जाला लेकिन प्रमोशन ना कइल जाए। आ, हो सकता कि कई फिल्म के तो आवेली सा नामो ना पता लागेला रिलीज हो जाली सा, लेकिन ओ फिल्म के ई फिल्म नहीं खे। ई फिल्म के अ, टेम्पू में बैनर लगा के बड़ बड़ लाउड स्पीकर सा अनाउंस करत खानी पूरा गांव गांव हल्ला कर देवल गइल बा कि ईद के मौका पर पंद्रह जून के सिनेमा घर में निरहुआ के फिल्म बॉर्डर रिलीज होके जाती है, जे परिवार का साथे बैठ के रउआ सब देख सकतानी जा। देशभक्ति पर आधारित फिल्म बाटे। आ, बहुत ज्यादा प्रमोशन हो रहल बा, जेकरा के देखला के बाद ई कहल गलत ना होई कि ई फिल्म बड़ बड़ फिल्म के कंपटीशन और रिकॉर्ड तोड़ सकता। देखी।
भोजपुरी के जुबली स्टार निरहुआ की वैसे तो लगभग सारी ही फिल्में रिलीजिंग से पहले चर्चाओं में रहती हैं, लेकिन आजकल जो फिल्म सबसे ज़्यादा चर्चाएं बटोरे हुए है उस फिल्म का नाम है बॉर्डर, जिसका trailer लोगों को यूट्यूब पर खूब पसंद आया है। अब इस फिल्म को दर्शक सिनेमाघरों में कितना पसंद करेंगे ये आने वाले दिनों में ही पता चलेगा, जब 15 जून को ये फिल्म बिहार झारखंड के सिनेमाघरों में रिलीज़ कर दी जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि इस फिल्म को हिट कराने के लिए निरहुआ पूरी तैयारी में जुटे हुए हैं। दरअसल निरहुआ की फिल्म बॉर्डर के जहां बिहार में बड़े बड़े पोस्टर बैनर लगाए गए हैं, तो वहीं गाड़ियों पर भी बैनर लगाकर आजकल खूब अनाउंसमेंट की जा रही है। इस फिल्म का प्रमोशन बड़े जोरों शोरों से किया जा रहा है, यानी जितना पैसा निरहुआ ने अपनी इस फिल्म को बनाने में लगाया है, निरहुआ चाहते हैं उतना ही इस फिल्म का प्रमोशन भी हो सके और बेहतर रूप में हो सके, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस फिल्म को देख पाएँ। क्योंकि अक्सर भोजपुरी फिल्मों पर ऐसे आरोप लगते रहे हैं कि भोजपुरी में सिर्फ अश्लीलता दिखाई जाती है, सिर्फ द्व्यर्थी सीन दिखाए जाते हैं, लेकिन निरहुआ की इस फिल्म में आपको देशभक्ति से जुड़े प्यार, मिठास और पारिवारिक जिंदगी दर्द से जुड़े कई सीन देखने को मिलने वाले हैं।
हमेशा हम अपन प्रोग्राम में खेसारी के स्टेज शो से जुड़ल खबर बताइले, लेकिन आज हम लेके आइल बनी अरविंद अकेला कल्लू के स्टेज शो से जुड़ल एगो खबर। ई लोग स्टेज शो में स्टेज पर ऐसन एक्शन करे लागेला लोग कि देख के ऐसन लगता कि फिल्म के शूटिंग होके जा रहल बा। हाल ही में कल्लू के एगो स्टेज शो के वीडियो यूट्यूब पर वायरल भइल, जेमे वो इमोशनल गाना गात गात हीरोइन से ऐसे लिपट गइले, ऐसे रोए लागले, देख के ऐसा लागल जैसे कोनो इमोशनल स्कैन शूट कइल जा रहल बा। आ कल्लू तो चली छोड़ी, वो एक्टर बाड़ी तो एक्सप्रेशन देबे करी हैं, लेकिन वो डांसर के एक्सप्रेशन देख के हर कोई हैरान बटे। तो उनका से जुड़ल एगो खास खबर स्टेज शो से ले आइल बनी जुड़ल, जेकर व्यूज अच्छा खासा यूट्यूब पर हो गइल बा आ बहुत लोग ये स्टेज शो के देखतो बा। तो आप लोग देखी यही स्टेज से जुड़ल एक खबर।
bhojpuri film जगत के युवा कलाकार, अभिनेता और गायक अरविंद अकेला कल्लू इन दिनों इंटरनेट पर भी छाए हुए हैं, कभी अपनी फिल्मों को लेकर तो कभी अपने गानों को लेकर। अरविंद अपने फैंस के दिलों पर राज करते हैं। बता दें कि हाल ही में YouTube पर रिलीज किए गए अरविंद अकेला कल्लू के एल्बम का नया गाना कल्लू खातिर लड़की खो जाता ने इंटरनेट पर हंगामा मचा दिया है। महज दो दिन के अंदर इस वीडियो को उन्यासी लाख से ज़्यादा लोग देख चुके हैं। इस बार हम आपके लिए अरविंद अकेला कल्लू के एक ऐसे वीडियो का जिक्र लेकर आए हैं जिसमें वे स्टेज शो के दौरान एक लड़की को पकड़कर फूट फूट कर रो पड़े, लेकिन ऐसा कुछ रियल में नहीं हुआ था। ये सिर्फ उस स्टेज शो और अरविंद के परफॉर्मेंस का एक हिस्सा था। दरअसल अरविंद स्टेज पर एक इमोशनल सॉन्ग गा रहे थे और साथ ही साथ वह परफॉर्म भी कर रहे थे, और इसी परफॉर्मेंस के दौरान वे अपने सहयोगी कलाकार को गले लगाकर रोने का सीन क्रिएट कर रहे थे। अरविंद का ये स्टेज शो पिछले साल अक्टूबर में हुआ था और YouTube पर इस वीडियो को अब तक 23 लाख बार देखा जा चुका है। अरविंद की bhojpuri film आवारा बलम 25 मई को बिहार और झारखंड के सिनेमाघरों में रिलीज की गई थी। और अपनी अपकमिंग फिल्म के बारे में बात करते हुए अरविंद अकेला कल्लू ने बताया है कि मेरे लिए बेहद खास है, सामाजिक और शहरी परिवेश के बीच भोजपुरिया संस्कृति को ध्यान में रखकर हमने आवारा बलम बनाई है। फिल्म में डांस, रोमांस और एक्शन की भरमार है और पारिवारिक मूल्यों का भी खासा ख्याल रखा गया है। मुझे उम्मीद है कि भोजपुरिया दर्शकों का प्यार हमें ज़रूर मिलेगा, जो शायद अब मिलने भी लगा है।
छः सात आठ महीना बीत चुकल बा। आम्रपाली के साथे nirahua अ, बहुत पहले नजर आयल रही, पिछला साल नजर आयल रही, अभी तक नजर नहीं आयल। लेकिन nirahua के अ, फिल्म nirahua hindustani 2 में छः करोड़ लोग आम्रपाली के देख चुकल बा nirahua का साथे, जेकरा के देखला के बाद रउआ सब ई अंदाजा लगा सकीले लोग कि आम्रपाली के nirahua का साथे देखे खातिर कितना लोग बेताब बटे। nirahua आम्रपाली के छः करोड़ लोग YouTube पर देख चुकल बा। आ mehandi lagake rakhna के लोग के इंतजार रहे टू के, त ई फिल्म अ, बता देवल चाहेम कि YouTube पर ना आई अबले तो इहे खबर बा, लेकिन सुने में आ रहल बा कि अब रजनीश मिश्रा प्लान बना रहल बड़े आ, जे ए फिल्म के प्रोड्यूसर डायरेक्टर रहले, कि हो सकता ई फिल्म रिलीज कइल जाओ YouTube पर, काहे कि बहुत लोग इंतजार में बाटे कि ई फिल्म YouTube पर आओ, YouTube पर आओ, लेकिन अभी तक नइखे आइल। एकर पहिला पार्ट जे रहे खेसारी लाल yadav के, ओकर पाँच करोड़ व्यूज हो गइल बा। तो हम दोनों खबर से मिलत जुलत एगो खास खबर ले आइल बनी, देखी।
bhojpuri फिल्मों में इन दिनों आगे बढ़ने की होड़ और कंपटीशन की होड़ खूब है। अब ना सिर्फ सिनेमा घरों में ये कंपटीशन बढ़ा है, बल्कि अब ये फिल्में YouTube पर भी एक दूसरे से टकराने लगी हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हाल ही में खेसारी की एक फिल्म mehandi lagake rakhna को YouTube पर 5 करोड़ व्यूज़ मिले थे, जिसे खेसारी खासा खुश नजर आए। तो वहीं अब एक और फिल्म ऐसी सामने आई है जो खेसारी के इस फिल्म से व्यूज़ के मामले में निकल चुकी है काफ़ी आगे। वो फिल्म है nirahua की फिल्म nirahua hindustani 2। जी हाँ, आम्रपाली, संचिता बनर्जी और nirahua ने मिलकर इस फिल्म से दर्शकों का मनोरंजन न सिर्फ सिनेमाघरों में किया, बल्कि YouTube पर भी इस फिल्म को खूब देखा गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि nirahua hindustani 2 को 6 करोड़ से ज़्यादा लोग देख चुके हैं। फिलहाल nirahua की फिल्म बॉर्डर 15 जून को रिलीज होने वाली है, जिसके trailer को YouTube पर 30 लाख व्यूज़ मिले हैं। जानकारी के लिए बता दें कि mehandi lagake rakhna hindustani 2 से पहले रिलीज हो चुकी थी YouTube पर, लेकिन उसके बावजूद mehandi lagake rakhna से आगे निकल चुकी है nirahua की फिल्म nirahua hindustani 2।
तो ई रहे आज के कुछ ताज़ा खबर। जाए के समय हो चुकल बा, लेकिन जाए से पहले बतावल चाहे ओ दर्शक लोग के मैसेज जे हर कोई आपन आपन फेवरेट स्टार खातिर भेजेला। पहला मैसेज सुनील के हो, जे लिखत अरे कि आ, आपका वीडियो मुझे बहुत अच्छा लगता है रिपोर्टर जी, आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है, आपकी हर वीडियो को मैं ऑफलाइन होकर देखता हूँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद बाटे सुनील के। अगला मैसेज वरुण चौबे के है जो लिखा तारे खेसारी लाल yadav हमेशा से बहुत अच्छा गाता है और बहुत अच्छी फिल्में देता है, इसलिए उसकी फैन फॉलोइंग ज़बरदस्त हुई है और मैं भी उसका फ़ैन हूँ। तो अगर सुन रहल बाड़े खेसारी तो गौर ज़रूर फरमाएं। आ दोनों लोग के मैसेज करे खातिर बहुत बहुत धन्यवाद, खासकर सुनील के जे अ, हमारे प्रोग्राम के इतना सराहे लें, इतना देखे लें। तो ई रहे आज के कुछ ताज़ा खबर आ नया नया मैसेज। जाए के समय हो चुकल बा, लेकिन जाए से पहले हम बतावे नहीं अब मैसेज जे हम बता चुकल बानी, यही से अगला प्रोग्राम फिर से लेकर आए कुछ नया मैसेज कुछ नया खबर का साथे, लेकिन तब तक खातिर दी ही इजाज़त, प्रणाम।